तो आज जिस मूवी के बारे में मैं आपको बताऊंगी उसका नाम है Big Brother और ये एक एक्शन कॉमेडी ड्रामा मूवी है जिसमें हम देखेंगे कि कैसे एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर अपने बचपन के सपने को पूरा करने के लिए एक स्कूल में टीचर की जॉब करता है और जब ये बात उनके स्टूडेंट्स को पता चलती है तो आगे उसके साथ क्या होता है। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का एक्सप्लेनेशन। हेनरी कई सालों तक अमेरिकी सेना में सेवा करने के बाद हांगकांग लौटता है। वह एक टीचर के रूप में करियर शुरू करना चाहता है, इसलिए अपने पुराने स्कूल टाकची सेकेंडरी जाता है। प्रिंसिपल उसे बताते हैं कि उसके पास पढ़ाने का अनुभव नहीं है, लेकिन जब हेनरी उन्हें एक उच्च अधिकारी की सिफारिश पत्र दिखाता है तो उसे नौकरी मिल जाती है। हेनरी के जाने से पहले प्रिंसिपल उसे बताते हैं कि उसे जिस क्लास को पढ़ाने का काम दिया गया है वो स्कूल की सबसे खराब क्लास है। स्कूल के पहले दिन हेनरी क्लास में जाता है और देखता है कि वहाँ पूरी तरह से हंगामा मचा हुआ है। कुछ छात्र सो रहे हैं, कुछ गा रहे हैं, कुछ वीडियो गेम खेल रहे हैं और कुछ पोर्टेबल स्टोव पर रेमन पका रहे हैं। यहाँ तक कि टीचर के क्लास में आने के बाद भी वे उसे पूरी तरह से नजरअंदाज कर देते हैं और वही करते रहते हैं जो वे पहले से कर रहे थे। हेनरी उनका ध्यान खींचने की कोशिश करता है, लेकिन वे ऐसा दिखाते हैं जैसे उन्होंने कुछ सुना ही नहीं। हेनरी उनका ध्यान भटकाने की कोशिश छोड़ देता है और क्लासरूम में घूमते हुए जो वे कर रहे होते हैं उसी पर टिप्पणी करता है। जो छात्र रेमन बना रहे हैं उनसे कहता है कि कम खाएं क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा सोडियम होता है। फिर वह जुफा नाम के एक लड़के के पास जाता है जो उकुलेले बजा रहा होता है और उसकी मदद करता है। इसी तरह वह एक गेमर बच्चे को चेतावनी देता है कि स्क्रीन पर ज्यादा देर तक घूरने से उसे रेडिएशन हो सकता है। जब छात्र आखिरकार उसकी बातें सुनने लगते हैं तो वह खुद का परिचय देता है और अपना नाम और फोन नंबर बोर्ड पर लिखता है। छात्र उसकी खराब लिखावट देखकर हंसते हैं। फिर छात्रों में से कोई उसे कॉल करता है और क्लास छोड़ने के लिए कहता है, लेकिन हेनरी इसे हंसी में टाल देता है। बच्चे उसे फिर से नजरअंदाज कर देते हैं। इससे तंग आकर हेनरी एक रबर बैंड और चौक का उपयोग करके कमरे में लगे फायर स्प्रिंकलर को चालू कर देता है। छात्र जल्दी से फैल जाते हैं ताकि वे भीग न जाएं। आखिरकार वह उनका पूरा ध्यान अपनी ओर खींचता है और आधिकारिक तौर पर उन्हें अपने क्लास में स्वागत करता है। क्लास के बाद पांच सबसे खराब रैंक वाले छात्रों का एक समूह खेल सामग्री के कमरे में इकट्ठा होकर धूम्रपान करता है। समूह का नेता जैक एक अन्य क्लास की ए ग्रेड वाली छात्रा पर क्रश रखता है। बाकी उसे उस लड़की की तस्वीर घूरते हुए पाते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। समूह की स्कूल की बास्केटबॉल टीम के अमीर और बिगड़े हुए बच्चों से प्रतिद्वंद्विता है। वे सप्लाई रूम में प्रवेश करते हैं और हमेशा की तरह जैक का मजाक उड़ाते हैं क्योंकि वह गरीब है। बाद में बास्केटबॉल टीम अभ्यास कर रही होती है जबकि जैक और उसका समूह पास में से देख रहे होते हैं। जैक कोर्ट पर एक बोतल गिराता है जिससे टीम का लीडर गिर जाता है। समूह हंसता है लेकिन उन्हें स्कूल की अंग्रेजी टीचर मिस लियांग द्वारा डिटेंशन दी जाती है। डिटेंशन से बचने के लिए वे उस पर प्रैंक करते हैं और जब वह अपनी डेस्क साफ करने में व्यस्त होती है तो भाग जाते हैं। दूसरी ओर स्कूल के प्रिंसिपल परेशान हैं क्योंकि शिक्षा बोर्ड उनकी वार्षिक फंडिंग में 20% की कटौती करने की योजना बना रहा है।
बोर्ड के लोग स्कूल का दौरा करने आते हैं ताकि देख सकें कि फंड का उपयोग कहाँ किया जा रहा है। उसी समय हेनरी उस क्लासरूम में प्रवेश करता है जहाँ छात्रों ने उसे प्रैंक करने के लिए पानी से भरी बाल्टी रखी होती है, लेकिन बाल्टी गिरने से पहले ही उसके रिफ्लेक्स काम कर जाते हैं और वह उसे हटा देता है। जो स्टूडेंट्स उसका मजाक उड़ाने का इंतजार कर रहे थे वे हैरान रह जाते हैं। हेनरी जैक से सिगरेट का पैकेट मांगता है, यह जानते हुए कि वह धूम्रपान करता है। जैक बिना कुछ कहे उसे पैकेट दे देता है, ये सोचकर कि वह क्या करने वाला है। फिर हेनरी जुफा से पूछता है कि सिगरेट में तीन मुख्य घटक कौन से हैं। जब वह सही जवाब देता है तो उसे एक दिन की छुट्टी दे दी जाती है। सभी स्टूडेंट्स अपनी डेस्क पर जोर जोर से धमाका करने लगते हैं और मांग करते हैं कि उन्हें भी छुट्टी मिलनी चाहिए। जब वे रुकते हैं तो हेनरी उन्हें सभी को एक एक सिगरेट देता है और उसे विश्लेषण करने के लिए कहता है। हेनरी जानता है कि अगर वह सिर्फ यह बताएगा कि इसका उनके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है तो वे इसे गंभीरता से नहीं लेंगे, इसलिए वह उनसे सिगरेट पीने के परिणामों के बारे में पूछता है और समझाता है कि कैसे उनके फेफड़ों में टार जमता है। पहली बार वे टीचर की बातें ध्यान से सुनते हैं और वास्तव में कुछ सीखने में दिलचस्पी लेते हैं। घंटी बजने के बाद वह उनसे सिगरेट वापस करने के लिए कहता है और स्टूडेंट्स अनिच्छा से सहमत हो जाते हैं। उसी दिन कैफेटेरिया में बास्केटबॉल टीम का कप्तान जैक के दोस्त ब्रूस को अपने पैर पर गिरा देता है। इससे दोनों समूहों के बीच बहस शुरू हो जाती है, जो जल्द ही लड़ाई में बदल जाती है। वे एक दूसरे पर खाना और टेबल फेंकते हैं, जिससे जगह बर्बाद हो जाती है। बाद में हेनरी को सूचित किया जाता है कि उसकी क्लास के पांच छात्रों को लड़ाई शुरू करने के लिए अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया है। हेनरी देखता है कि जैक गलियारे में अपने प्रतिद्वंद्वी से लड़ रहा है और उन्हें रोकता है। शांत होने के लिए कहने पर जैक स्कूल पर अन्याय का आरोप लगाता है क्योंकि अमीर बच्चों को कोई सजा नहीं मिलती। उस दिन स्कूल के बाद हेनरी उन पांच छात्रों की फाइलें देखता है ताकि उनके बारे में अधिक जान सके। पहला लड़का जुफा है, जो एक पाकिस्तानी प्रवासी का बेटा है, जिसे उसकी नस्ल के कारण हमेशा भेदभाव का सामना करना पड़ता है। उसके पड़ोस के पुलिसकर्मी अक्सर उस पर चोरी का आरोप लगाते हैं। जुफा की जिंदगी की बस एक ही ख्वाहिश है कि वह एक संगीतकार बने। दूसरा स्टूडेंट्स डेनन नाम की एक लड़की है। उसके पिता उसे जन्म से ही निराशा की नजर से देखते हैं क्योंकि वह हमेशा एक बेटे की चाहत रखते थे। अपनी पूरी जिंदगी डेनन अपने पिता का सम्मान पाने की कोशिश करती रही। उसने अपने बाल छोटे कर लिए और कारों से खेलना शुरू कर दिया ताकि लड़के जैसा दिख सके। फिर भी उसके पिता उसकी परवाह नहीं करते, जबकि वे उसके छोटे भाई को राजकुमार की तरह मानते हैं। इसके बाद ब्रूस और क्रिस नाम के दो भाई हैं। उनकी माँ तब एक आदमी के साथ भाग गई जब वे बच्चे ही थे, जिससे उनके पिता शराबी बन गए। भाइयों के पास बचपन में एक दूसरे पर निर्भर रहने के अलावा कोई और सहारा नहीं था। ब्रूस ने वास्तविकता से बचने के लिए वीडियो गेम का सहारा लिया, जबकि क्रिस ने परिवार के लिए पैसे कमाने के लिए एक किराने की दुकान में कड़ी मेहनत की। अंत में हेनरी को जैक के परिवार की पृष्ठभूमि के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाती। अगले दृश्य में हम जैक को एक रेस्तरां में वेटर के रूप में काम करते हुए देखते हैं। एक एमएमए बैटर जियानिंग अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ रेस्तरां में आता है।
जब जियानिंग ध्यान नहीं देता तो जैक उसका फैंसी लाइटर चुरा लेता है, लेकिन पकड़ा जाता है। जियानिंग के आदमी उसे पीटते हैं और उसका आईडी चेक करते हैं। यह जानने के बाद कि वह एक स्टूडेंट है, उसे कुछ पैसे देकर जियानिंग उसे उनके फूड डिलीवरी मैन के रूप में नौकरी का ऑफर देता है। कहीं और हेनरी जुफा के घर जाता है और देखता है कि वह अपने पिता और उनके साथियों से भाग रहा है क्योंकि उसने एक टिकट चुराया है। हेनरी पहले उसकी मदद करता है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि उसने टिकट क्यों चुराया तो वह उसके पिता का पक्ष लेता है। बाद में हेनरी और जुफा एक पुल पर जाकर घूमते हैं। हेनरी उसे जोश दिलाने के लिए एक सड़क किनारे बैंड के साथ गाना गाता है। थोड़ी देर बाद जुफा भी उसके साथ गाता है और यह पहली बार होता है जब उसने स्कूल में तंग किए जाने के बाद लोगों के सामने गाना गाया। इस बीच ब्रूस और क्रिस के पिता हमेशा की तरह देर से घर आते हैं और उन्हें स्टोर से बियर लाने का आदेश देते हैं। जब दोनों भाई मना करते हैं तो उनके पिता उन्हें घर से निकल जाने को कहते हैं। अगले दिन हेनरी उनके पिता से मिलता है और उन्हें अपने बेटों की भलाई के लिए नशा मुक्ति केंद्र में जाने के लिए राजी करता है। इसी दौरान दनान के पिता उसे मेकअप का एक बैग देते हैं और कहते हैं कि वह एक बार लड़की की तरह बर्ताव करे। देनान इस बात पर गुस्से में है कि उसका पिता उसे कभी अच्छा महसूस नहीं कराता। वह मेकअप अपने छोटे भाई पर लगाती है और कार की चाबी लेकर घर से निकल जाती है। वह अपने पिता की कार चलाकर जाने वाली होती है, लेकिन हेनरी समय रहते उसे रोक लेता है। वह उसे बताता है कि बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाना गैर कानूनी है और उसे एक विकल्प सुझाता है। इसके बाद वे एक गो कार्ट रेस ट्रैक पर जाते हैं। हेनरी उसके पिता को भी रेस के लिए बुलाता है। पिता और बेटी रेस के दौरान एक दूसरे पर कोई दया नहीं दिखाते और अंत में ट्रैक से बाहर हो जाते हैं। अचानक दिनान का गो कार्ट एक वाहन से टकरा जाता है, लेकिन वह बच निकलती है। इसके बारे में पता न होने पर उसका पिता उसे मरा हुआ समझकर रोने लगता है। दिनान को एहसास होता है कि उसका पिता वास्तव में उससे प्यार करता है और वह उसे गले लगा लेती है। अगले दिन स्कूल में ब्रूस और क्रिस को एक समूह के साथ एक नशा मुक्ति केंद्र भेजा जाता है ताकि वे एक रिकवर कर रहे शराबी से बातचीत कर सकें। उन्हें आश्चर्य होता है कि जिस व्यक्ति से उन्हें बात करनी है वह उनके पिता हैं। वे उससे पूछते हैं कि उसने शराब पीना कैसे शुरू किया। वह व्यक्ति बताता है कि वह अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता था, लेकिन वह उसे छोड़कर चली गई और तभी उसने शराब पीना शुरू कर दिया। वह भूल गया कि उसके दो बच्चे भी हैं जिनकी देखभाल करनी है। वह व्यक्ति यह नहीं बताता कि ब्रूस और क्रिस उसके बेटे हैं, लेकिन उनसे माफी मांगता है। अंत में दोनों भाई रोते हुए रह जाते हैं। दूसरी तरफ जैक ने एमएमए सट्टेबाज जियानिंग के लिए काम करना शुरू कर दिया है। जियानिंग उसे एक फाइटर के ड्रिंक में दवा मिलाने के लिए बहुत सारे पैसे देने की पेशकश करता है। जैक हिचकिचाता है, लेकिन उसे मजबूरन यह काम करना पड़ता है। फाइट के दिन जियानिंग एक फाइटर को प्रायोजित करता है, लेकिन उसकी हार पर पैसा लगाता है। जैक ड्रिंक में दवा मिलाता है, लेकिन पकड़ा जाता है। उसे दोष देने से पहले उसे पीट कर एक लॉकर में बंद कर दिया जाता है। थोड़ी देर बाद हेनरी वहां पहुंचता है और फाइटर से पूछता है कि क्या उन्होंने उसके स्टूडेंट्स को देखा है। वे उसे घर लौटने के लिए कहते हैं, लेकिन जैक जो लॉकर के अंदर है मदद के लिए चिल्लाता है।
जब हेनरी को पता चलता है कि वह फंसा हुआ है तो वह उन सभी पर हमला करता है और उन्हें आसानी से हरा देता है। जब फाइटर्स शामिल होते हैं तो स्थिति थोड़ी कठिन हो जाती है, लेकिन हेनरी उनके हमलों को कुशलता से नाकाम कर देता है। अंत में वह उनके सबसे अच्छे फाइटर को नॉकआउट कर देता है, जो कुछ ही मिनटों में मुकाबला करने वाला था। अगले दृश्य में वे अस्पताल में हैं, जहां हेनरी को उसके घावों के लिए इलाज मिलता है। जैक जियानिंग की सच्चाई बताने की कोशिश करता है, लेकिन उसे चुप करा दिया जाता है। यह खबर टीवी पर आ जाती है और हेनरी को उस व्यक्ति के रूप में जाना जाने लगता है जिसने अपने स्टूडेंट्स को बचाने के लिए एक पेशेवर फाइटर को हराया। स्कूल में उसकी लोकप्रियता बढ़ जाती है और स्टूडेंट्स उसका सम्मान करना शुरू कर देते हैं। वे उसे कक्षा में आने पर खड़े होकर स्वागत भी करते हैं, जबकि पहले ऐसा नहीं करते थे। एक फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि हेनरी स्कूल में रहते हुए शरारती हुआ करता था। उसने एक बार एक स्टूडेंट्स पर पानी के गुब्बारे फेंके थे जो माता पिता के सामने पियानो बजा रहा था। बाद में उसने उसी स्टूडेंट से लड़ाई की और उसका हाथ तोड़ दिया। इस लड़ाई के कारण उसे स्कूल से निलंबित कर दिया गया, जिसके बाद उसे अमेरिका जाना पड़ा। उस दिन से जब हेनरी कक्षा में पढ़ाता है तो स्टूडेंट्स ध्यान देते हैं और आगामी कॉलेज प्रवेश परीक्षा के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। सभी अच्छा कर रहे हैं सिवाय ब्रूस के, जो गोलियों का आदी हो गया है। यह पता चलता है कि जबकि क्रिस अपने परिवार की समस्याओं से बचने के लिए वीडियो गेम की ओर मुड़ गया था, ब्रूस ने नशे का सहारा लिया क्योंकि वह ध्यान केंद्रित नहीं कर पा रहा है। उसने मॉक प्रवेश परीक्षा में बहुत खराब प्रदर्शन किया। हेनरी उसे मदद करने का वादा करता है, लेकिन समय के साथ ब्रूस और अधिक उदास हो जाता है। अंत में वह अपने घर की बालकनी से कूद जाता है। उसे अस्पताल ले जाया जाता है जहां वह कोमा में चला जाता है। मीडिया इस खबर को तोड़ मरोड़ कर पेश करता है और इसके लिए स्कूल और हेनरी को दोषी ठहराता है। शिक्षा बोर्ड के अधिकारी हेनरी का साक्षात्कार लेते हैं और उसका शिक्षण लाइसेंस रद्द करने का फैसला करते हैं। जब वह अपनी चीजें पैक करता है और स्कूल छोड़ता है तो स्टूडेंट्स उसे रुकने के लिए पीछे दौड़ते हैं। वे उसकी गैर मौजूदगी से दुखी हैं, लेकिन उन्हें पता है कि उन्हें आने वाली परीक्षा में अच्छे अंक लाने चाहिए ताकि हेनरी को गर्व हो। उस दिन से वे शिक्षा बोर्ड को यह साबित करने के लिए दुगनी मेहनत करते हैं कि हेनरी एक अच्छा टीचर है। परीक्षा के दिन जैक और उसके सभी सहपाठियों को हेनरी से एक संदेश मिलता है जिसमें उन्हें परीक्षा से एक घंटे पहले स्कूल में मिलने के लिए कहा जाता है। जब स्टूडेंट्स इकट्ठा होते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यह जियानिंग की चाल थी ताकि उन्हें स्कूल में बंद रखा जा सके और वे समय पर परीक्षा हॉल न पहुंच पाएं। वह यह सब हेनरी को सबक सिखाने के लिए कर रहा है। थोड़ी देर बाद हेनरी स्कूल पहुंचता है और जियानिंग की योजना का पता लगाता है। वह छात्रों को छोड़ देता है और जियानिंग के लोगों को बच्चों को नुकसान पहुंचाने से रोकने के लिए लड़ता है। वे भाग निकलते हैं और जल्दी से परीक्षा हॉल की ओर बढ़ते हैं, जबकि हेनरी जियानिंग से लड़ता है। जब वे आमने सामने लड़ रहे होते हैं तो जियानिंग खुलासा करता है कि वह वही व्यक्ति है जिस पर हेनरी ने बचपन में पानी के गुब्बारे फेंके थे।
यह पता चलता है कि चूंकि हेनरी ने उसका हाथ तोड़ दिया था, वह एक बड़ी संगीत प्रतियोगिता में हिस्सा नहीं ले सका। घटना के बाद से उसने कभी पियानो को हाथ नहीं लगाया और अपने सपने को बर्बाद करने के लिए हेनरी को दोषी ठहराया। हेनरी उससे बात करने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से हमला होता है। वे एक चाकू पर कब्जा पाने के लिए संघर्ष करते हैं। अंत में हेनरी के पास उसे मारने का मौका होता है, लेकिन वह ऐसा नहीं करता। वह उससे माफी मांगता है और चला जाता है। स्टूडेंट समय पर परीक्षा हॉल पहुंच जाते हैं और परीक्षा पूरी करते हैं। कुछ हफ्ते बाद सभी अच्छे अंकों से पास हो जाते हैं। जियानिंग फिर से पियानो बजाना शुरू करता है, लेकिन उसे पहले जैसा अच्छा बनने के लिए अभी बहुत अभ्यास करना बाकी है। ब्रूस जल्दी ठीक हो जाता है और अगले साल की प्रवेश परीक्षा देने का वादा करता है। प्रिंसिपल भी खुश है क्योंकि बोर्ड ने उन्हें एक 20% बोनस देने का फैसला किया है, क्योंकि उनके छात्रों ने प्रवेश परीक्षा में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया। हेनरी फिर से पढ़ाने लौटता है और एक नई बैच के छात्रों के साथ आग का छिड़काव करने की चाल को दोहराता है।